Hello guys, welcome back to my channel drama series. Part four तक की कहानी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ,
जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि
गुआंगसी को पूरी सच्चाई पता चल जाती है कि आखिरकार उसका ससुर उस जमीन के पीछे इतना क्यों पड़ा था, क्योंकि उस गांव से कुछ दूर आगे उसके ससुर का एक ग्लास फैक्ट्री होता है जिसका सारा गंदा पानी उस गांव के जमीन में आ गया होता है, वो भी पाइप लीकिंग की वजह से। और उसका ससुर इस बात को छुपाने के लिए उस जमीन को खरीदना चाहता है ताकि किसी को पता ना चले कि उसकी ग्लास फैक्ट्री में इतना पोल्यूशन हो रहा है और इस वजह से कितने लोग बीमार पड़ रहे हैं। और अगर किसी को इस बारे में पता चल गया तो उनका ग्लास फैक्ट्री पूरी तरह बंद हो जाएगा और उनकी इनकम भी कम हो जाएगी। वेल, गुआंगसी को पूरी सच्चाई तो पता चल जाती है पर उसके पास कोई सबूत नहीं होता ये सब प्रूफ करने का। तो गुआंगसी बहुत मेहनत करता है ताकि वो सबूत इकट्ठा कर सके अपने ससुर के खिलाफ। तो उसे एक बंदा मिलता है जो इन सब कारनामे में उन लोगों के साथ होता है, तो गुआंगसी उसे ही फंसाने का प्लान बनाता है। इधर फैंग सारे गांव वालों को धमकी देने आता है कि उनके पास अब बस एक ही दिन बचा है ये गांव खाली करने के लिए। तो सारे गांव वाले फेंग से ही लड़ने लगते हैं और कहते हैं चाहे तुम कुछ भी कर लो, हम यहाँ से नहीं निकलेंगे। कि तभी वहाँ पर गुआंगसी आ जाता है और फेंग को मुंह तोड़ जवाब देता है और कहता है तुम चाहे कितने भी पैतरे क्यों ना आजमा लो, तुम इन गांव वालों को यहाँ से नहीं निकाल पाओगे। कि तभी फेंग की नज़र मू चैंग पर पड़ती है तो वो मू चैंग को देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है। आगे फेंग मू चैंग के बारे में पता लगाने की कोशिश करता है कि वो यहाँ पर क्या कर रही है।
अगले दिन गुआंगसी और मू चैंग उसी यूनिवर्सिटी में जाते हैं जहाँ पर वो लोग पहली बार मिले थे। तो मू चैंग उस यूनिवर्सिटी को देखकर पूरी तरह इमोशनल हो जाती है और उसे वहां पर गुआंगसी के साथ बिताए हुए पल याद आने लगते हैं। तो गुआंगसी मू चैंग से पूछता है क्या तुम इस यूनिवर्सिटी में आई हो जो तुम्हें यहाँ के सारे रास्ते पता है? तो मू चैंग गुआंगसी से झूठ बोलती है कि वो इस यूनिवर्सिटी में तोए से मिलने आया करती थी। आगे गुआंगसी और मू चैंग उस बंदे को फंसाने का प्लान बनाते हैं और वो लोग बहुत ही आसानी से उस बंदे को फंसा लेते हैं और उसके मुंह से सारी सच्चाई उगलवा कर उन्हें रिकॉर्ड कर लेते हैं। आगे उस बंदे को भी पता चल जाता है कि उन लोगों ने उसे बेवकूफ बनाया है, तो वो अपने गार्ड भेजता है उन लोगों को पकड़ने के लिए। तो मू चैंग उन गार्डों से छुपने के लिए गुआंगसी को उसी रूम में लेकर जाती है जहां पर वो लोग अक्सर मिला करते थे। तो गुआंगसी उस जगह को देखकर हैरान होता है और मू चैंग से पूछता है ये जगह कौन सी है? तो मू चैंग कहती है क्या तुम सर्जरी के बाद एक बार भी इस यूनिवर्सिटी में नहीं आए थे? तो गुआंगसी कहता है मैं इस यूनिवर्सिटी में एक बार भी नहीं आया, मुझे छः साल पहले वाली कोई भी बात याद नहीं है, मैं हमेशा याद करने की कोशिश करता हूँ पर मैं कुछ भी याद नहीं कर पाता और यही बात मुझे सबसे ज़्यादा दुख पहुँचाती है। पता नहीं छः साल पहले मैं कैसा था और मेरी लाइफ में बहुत सारे लोग होंगे जो मेरे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होंगे,
लेकिन मुझे उन सब के बारे में कुछ भी याद नहीं है और बाय चांस कोई लोग मुझे पहचान भी लेते हैं और मैं उन्हें नहीं पहचान पाता तो तुम्हें पता है मुझे कितना बुरा लगता है। मैं हमेशा अपनी बचपन की बातें याद करने की कोशिश करता हूँ कि आखिरकार मैं अपने बचपन में कैसा था, लेकिन मैं याद नहीं कर पाता। मैं अपनों के सामने खुश रहने की कोशिश करता हूँ ताकि उन्हें बुरा ना लगे, लेकिन मैं अंदर से उतना ही दुखी हूँ कि मैं अपनी पिछली बातें याद नहीं कर पाता। तो मू चैंग को गुआंगसी के लिए बहुत बुरा लगता है। तो मू चैंग गुआंगसी को वही स्टोरी सुनाती है जो गुआंगसी ने उसे सुनाई थी अपनी बचपन वाली। तो गुआंगसी कहता है, तुम्हें ये स्टोरी कैसे पता? तो मुचैंग झूठ बोलती है कि उसने यहाँ पर किसी को कहते हुए सुना था, इसलिए मैंने तुम्हें बता दिया। तो गुआंगसी भी मुचैंग के इसी बात पर भरोसा कर लेता है। इधर फेंग सारे गांव वालों को गांव से बाहर निकालने की कोशिश करता है, लेकिन सही टाइम पर गुआंगसी आकर ये सब रोक देता है और फेंग से पूछता है कि तुमने ये सब क्यों किया। कि तभी वहाँ पर प्रेसिडेंट हे आ जाते हैं और गुआंगसी को कहते हैं, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, चलो बात करते हैं। आगे प्रेसिडेंट हे गुआंगसी को सारी सच्चाई बताते हैं तो गुआंगसी ये सुनकर शॉक्ड हो जाता है और प्रेसिडेंट हे को कहता है, आपको सारे गांव वालों से माफ़ी मांगनी होगी और उन्हें मुआवजा भी देना होगा, तभी हम इस केस को रफा दफा कर पाएंगे, वरना अगर गांव वाले भड़क गए तो वो आप पर केस भी कर सकते हैं। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप उनसे माफ़ी मांग लीजिए और उन्हें हर्जाना दे दीजिए। तो प्रेसिडेंट हे गुआंगसी की बात मान लेते हैं और सारे गांव वालों के सामने माफ़ी मांगते हैं और उन्हें मुआवजा भी देते हैं। और प्रेसिडेंट हे सारी गलती फैंग पर डाल देते हैं कि उसने ही ये सब किया। तो फैंग ये सब सुनकर तो पूरी तरह बौखला ही जाता है, पर बेचारा कुछ भी नहीं कहता, पर वो मन ही मन गुआंगसी से बदला लेने का प्लान बना रहा होता है। आगे सारे गांव वाले खुश हो जाते हैं कि उनकी जमीन उन्हें वापस मिल गई। उसके बाद प्रेसिडेंट हे गुआंगसी को कहते हैं, तुम्हारा काम यहाँ पर पूरा हो गया है, अब तुम्हें घर वापस आ जाना चाहिए ताकि मैं तुम्हारी और इमली की शादी कर सकूं। तो गुआंगसी कहता है, ठीक है, मैं कल सुबह आ जाऊंगा। आगे सारे गांव वाले मिलकर अपने जीत का जश्न मनाते हैं और खूब ड्रिंक करते हैं। तो साओले गुआंगसी के लिए खूब रोता है। तो गुआंगसी साओले को समझाता है, प्लीज सैड मत हो, मैं तुमसे मिलने आया करूंगा। तो साओले शांत हो जाता है, लेकिन वो अंदर ही अंदर बहुत ही दुखी रहता है। इधर फैंग इमली को बता देता है कि गुआंगसी जिसके घर में रह रहा है वो लड़की कोई और नहीं बल्कि गुआंगसी का पहला प्यार है। तो इमली ये सुनकर शॉक्ड हो जाती है। तो फैंग कहता है, जब गुआंगसी की याददाश्त वापस आ जाएगी और उसे पता चलेगा कि तुमने उसकी माँ के साथ मिलकर उसे धोखा दिया है तो वो कैसे रिएक्ट करेगा, वो तुम्हें उसी टाइम छोड़ देगा और अपने प्यार के पास वापस चला जाएगा। तो इमली कहती है, मैंने कुछ भी जानबूझकर नहीं किया है, मैंने जो भी किया वो सब गुआंगसी के भलाई के लिए किया। मुचेंग ही थी जो गुआंगसी को ऐसी हालत में छोड़कर चली गई थी, मैंने उसे संभाला, उसका ख्याल रखा, इसमें गलत क्या है कि हम दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया।
तो फैंग कहता है तो क्या हुआ, झूठ तो झूठ ही होता है, अगर गुआंगसी को तुम्हारी इस हरकत के बारे में पता चला तो वो तुम्हें कभी भी माफ नहीं करेगा। तो इमली ये सारी बातें सुनकर इनसिक्योर फील करने लगती है। इधर मू चैंग घर की सारी साफ सफाई कर रही होती है तो गुआंगसी तोय की माँ को कहता है आप प्लीज तोय और मू चैंग की शादी करवा दीजिए, मू चैंग बहुत ही अच्छी लड़की है, वो तोय को खुश रखेगी। तो तोय की माँ कहती है मुझे भी पता है कि मू चैंग बहुत ही अच्छी लड़की है और वो जिसके घर भी जाएगी उसे वो खुशियों से भर देगी, लेकिन मैं अपने बेटे की जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकती क्योंकि मुझे पता है कि मू चेंग तोय से प्यार नहीं करती बल्कि अपने पहले प्यार से प्यार करती है। अगर मैं इन दोनों की शादी करवा भी दूं तो मू चेंग अपने पहले प्यार को भूल नहीं पाएगी और तोय इसी वजह से परेशान रहेगी और उसकी लाइफ में कोई खुशियां नहीं रहेगी, इसी वजह से मैं उन दोनों की शादी नहीं करवा रही। तो गुआंगसी कहता है क्या आपको पता है कि सावले का पापा कौन है? तो तोय की माँ कहती है ये तो किसी को भी नहीं पता कि सावले का पापा कौन है। जब मू चेंग तापाई से इस गाँव में आई थी तभी वो प्रेग्नेंट थी। तो गुआंगसी जैसे ही तापाई का नाम सुनता है तो वो शॉक्ड हो जाता है और तोय की मॉम से पूछता है क्या मू चेंग तापाई में रहती थी? तो तोय की माँ कहती है हाँ वो वहीं रहती थी और वहाँ के यूनिवर्सिटी के कैंटीन में काम करती थी। तो गुआंगसी ये सुनकर शॉक्ड हो जाता है और वो सोचने लगता है कि अगर मू चेंग उसके यूनिवर्सिटी में काम करती थी तो उसने उससे ये बात क्यों छुपाई। दूसरी तरफ साओले तोय के सामने खूब रोने लगता है तो तोय साओले को चुप कराता है। तो साओले तोय को कहता है मुझे घर जाना है क्योंकि मैं यहाँ नहीं रह सकता और मैं गुआंगसी अंकल को जाते हुए नहीं देख सकता। तो तोय को बहुत बुरा लगता है कि साओले गुआंगसी को इतना प्यार करता है और उसके लिए इतना रो रहा है। तो तोय साओले को लेकर घर चला जाता है। आगे मू चेंग अपना सारा काम खत्म करके घर जा रही होती है तो गुआंगसी भी उसके साथ घर जाता है। आगे गुआंगसी मू चेंग से पूछता है क्या हम दोनों एक दूसरे को जानते हैं? तो मू चेंग सीधा सीधा इनकार कर देती है कि वो गुआंगसी को नहीं जानती। तो गुआंगसी मू चेंग को कहता है तुम उसी यूनिवर्सिटी में काम करती थी जिसमें मैं पढ़ता था, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि हम दोनों एक दूसरे से नहीं मिले होंगे? तो मू चेंग कहती है अगर हम लोग मिल भी गए होंगे तो मुझे याद नहीं, वैसे भी हम लोग एक दूसरे के लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं है जो हम दोनों एक दूसरे को याद रखें। तो गुआंगसी को ये बात सुनकर बहुत बुरा लगता है और वो मू चेंग से फिर से पूछता है क्या हम दोनों एक दूसरे को जानते हैं, प्लीज़ मुझे बता दो। पर मू चेंग कुछ भी नहीं बताती और इसी चक्कर में उसके पैर में मोच आ जाती है। तो गुआंगसी उसे अपनी बाहों में उठाकर घर लेकर जाता है। इधर इमली मू चेंग के घर आती है गुआंगसी को लेने के लिए। तो तोय इमली का अच्छे से स्वागत नहीं करता और उससे रूडली बात करता है और उसे घर के अंदर भी आने नहीं देता क्योंकि वो प्रेसिडेंट हे की बेटी होती है। पर सावले के कहने पर तोय इमली को घर आने दे देता है। आगे गुआंगसी मू चेंग को अपनी बाहों में उठाकर घर लेकर आता है। तो तोय और इमली उन दोनों को इस तरह देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं, पर वो दोनों ज्यादा कुछ रिएक्ट नहीं करते। तो गुआंगसी उन लोगों को बताता है कि मू चेंग के पैर में चोट लग गई है जिस वजह से वो उसे गोद में उठाकर लेकर आया। तो इमली मू चेंग का ट्रीटमेंट करती है कि तभी तोय को किसी का कॉल आता है और वो बताता है कि उसकी माँ नशे की हालत में पागलों की तरह कर रही है।
तो तोय का जाने का मन तो नहीं होता, पर उसे अपनी माँ के लिए वहाँ से जाना पड़ता है। तो मुचेंग सावले को कहती है, चलो मैं तुम्हें नहा देती हूँ, उसके बाद तुम सो जाना। तो सावले कहता है, मुचेंग तुम मुझे कैसे नहा पाओगी, तुम्हारे पैरों में तो चोट लगी है ना। वैसे मम्मा आज क्या मैं अंकल के पास सो जाऊँ, कल तो अंकल चले जाएंगे ना। तो गुआंगसी कहता है, मुचेंग तुम टेंशन मत लो, मैं सावले को नहा देता हूँ। और गुआंगसी सावले को लेकर नहाने के लिए चला जाता है। वेल आपको यहाँ पर बाप बेटे की अच्छी बॉन्डिंग भी देखने को मिलेगी। अगले दिन इमली मुचेंग से पूछ ही लेती है कि उसने गुआंगसी को क्यों छोड़ा था, क्या वो गुआंगसी से प्यार नहीं करती थी? तो मुचेंग कहती है, मैं गुआंगसी से प्यार करती थी, लेकिन मैं ये नहीं चाहती थी कि गुआंगसी भी मुझे मेरे ही माँ बाप की तरह छोड़कर चला जाए, और उसके छोड़ने से पहले मैंने उसे छोड़ दिया, तो इसमें क्या गलत किया। और मैं तुम्हें एक बात बता दूं, मेरा और गुआंगसी का जो भी था वो पास्ट था, अब प्रेजेंट में गुआंगसी तुमसे प्यार करता है, इसलिए गुआंगसी के साथ एक अच्छी लाइफ बिताओ। तो इमली को मू चैंग पर बहुत गुस्सा आता है और वो मू चैंग को गुआंगसी की पास्ट की बातें बताती है, जब सर्जरी के बाद गुआंगसी एक बच्चा बन गया था और उसे सब कुछ सिखाना कितना मुश्किल हो गया था। तो मू चैंग ये सुनकर इमोशनल हो जाती है, पर प्रिटेंड नहीं करती और कहती, तुम मुझे ये सब क्यों बता रही हो, मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है। तो इमली कहती है, मैं तुम्हें ये सब इसलिए बता रही हूँ ताकि तुम्हें बुरा लगे कि तुमने गुआंगसी के साथ कितना बुरा किया था। कि तभी वहाँ पर तोए आ जाता है और मू चैंग का हाथ पकड़ लेता है और कहता है, मू चैंग अब मेरे साथ है, इसलिए तुम गुआंगसी के साथ अपनी लाइफ बिताओ। तो इमली ये देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और मू चैंग इमली के सामने अपने आप को बुरा साबित करने की कोशिश करती है। तो इमली भी समझ लेती है कि मू चैंग सच में बहुत बुरी है। तो इमली मू चैंग से सावले के बारे में पूछती है कि सावले के पापा कौन है। तो मू चैंग इमली को बताती है कि सावले का गुआंगसी से कोई लेना देना नहीं है, सावले उसका बच्चा है, इसलिए वो ज़्यादा टेंशन ना ले। तो इमली कहती है, तुमने गुआंगसी को पास्ट में जितनी चोट पहुंचाई है, अब मैं उसे और चोट पहुंचाने नहीं दूंगी। कि तभी वहाँ पर गुआंगसी आ जाता है। तो गुआंगसी कहता है, तुम लोग क्या बातें कर रहे थे? तो इमली बात पलट देती है और कहती है, ये लोग हमें शादी की बधाइयाँ दे रहे थे। आगे सारे गांव वाले गुआंगसी और इमली को उनके शादी के लिए ढेर सारे तोहफे देते हैं। आगे तो भी हिम्मत जुटाकर मू चैंग के सामने अपने दिल की बात कह देता है और उससे एक चांस मांगता है ताकि वो उसे और सावले को एक अच्छा परिवार दे सके। तो मू चैंग अपने बच्चे के लिए हाँ कर देती है ताकि सावले को पापा मिल सके। इधर सिन ये सब देख लेती है तो बेचारी का तो दिल ही टूट जाता है। उसके बाद गुआंगसी सावले के पास जाता है और उसे चुप कराता है और कहता है, ये लो मेरा एड्रेस, तुम्हारा जब भी मन करे तुम मुझे लेटर लिखना और मैं तुम्हारे उस लेटर का जवाब जरूर दूंगा और मैं तुमसे मिलने भी आया करूंगा। कि तभी वहाँ पर तोए आ जाता है। तो सावले तोए के पास चला जाता है। तो गुआंगसी तोए को कहता है, मूचेंग और सावले का ख्याल रखना। तो तोए कहता है, अगर तुम नहीं भी कहते तो भी मैं इनका ख्याल रखता, क्योंकि ये लोग मेरी जिम्मेदारी है, समझे। अब तुम जाओ और अपनी लाइफ एंजॉय करो, ठीक है। आगे गुआंगसी वहाँ से जाने लगता है।
तो सावले रोते रोते ग्वांगसी के कार का पीछा करता है और वो खूब रोता है। तो ग्वांगसी सावले को अपने पीछे आते हुए देखकर भी बहुत इमोशनल हो जाता है और उसे भी रोने का मन करता है, पर वो अपने आप को कंट्रोल कर लेता है, पर वो कार नहीं रोकता और वहाँ से चला जाता है। तो तोय सावले को संभालता है। इधर मुचेंग का भी यही हाल रहता है। आगे ग्वांगसी घर पहुँचता है तो वो थोड़ा बुझा बुझा हुआ होता है। तो ग्वांगसी की माँ ग्वांगसी को अपना वेडिंग हॉल चूज करने को कहती है। तो ग्वांगसी कहता है मैं थोड़ा थक गया हूँ, मैं आराम करने जाता हूँ। और ये कहकर ग्वांगसी वहाँ से चला जाता है। तो इमली को ये सब देखकर थोड़ा सा बुरा लगता है, पर वो इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती और आंटी के साथ मिलकर वेडिंग हॉल देखने लगती है। दूसरी तरफ सावले अपनी माँ से पूछता है, मुचेंग गुआंगसी अंकल का घर कितना दूर है यहाँ से? तो मुचेंग कहती है उनका घर यहाँ से बहुत दूर है। तो सावले कहता है मुझे गुआंगसी पापा की बहुत याद आ रही है, मुझे उनके पास जाना है। तो मुचेंग जैसे ही सावले के मुंह से पापा सुनती है तो उसे गुस्सा आ जाता है और वो सावले को कहती है मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया है वो अंकल तुम्हारे पापा नहीं है। और इसी बात पर दोनों माँ बेटे में लड़ाई हो जाती है। तो सावले मुंह फुलाकर जाकर सो जाता है। दूसरी तरफ तो एक घर में जाकर सबको बता देता है कि मुचेंग उससे शादी करने के लिए मान गई है। तो तोए की माँ तोए को खूब मारती है और कहती मेरे जीते जी तो मुचेंग इस घर की बहू कभी भी नहीं बनेगी, मेरी घर की बहू सिन बनेगी, समझे। और इसी बात को लेकर दोनों माँ बेटे में जमकर लड़ाई होती है। तो सिन उन दोनों की लड़ाई शांत करती है। आगे सिन तोय को आधी रात में कल का नाश्ता देती है और कहती है माँ तुमसे बहुत गुस्सा है और मुझे नहीं पता कि कल वो तुम्हें नाश्ता दे भी या ना दे, इसलिए मैं तुम्हें पहले ही नाश्ता दे देती हूँ, तुम ये खा लेना। तो तोय कहता है कल सुबह भी तुम मुझे ये नाश्ता दे सकती थी, इतनी रात को ये सब देने की क्या ज़रूरत पड़ गई। तो सिन कहती है क्योंकि मैं सुबह सुबह जल्दी नहीं उठ पाती ना, इसलिए मैं सुबह तुम्हें नहीं दे पाती, इसलिए मैं अभी ही दे रही हूँ। तो तोय कहता है ठीक है अब तुमने दे दिया ना, अब जाओ सोने। तो सिन कहती है ठीक है, और सिन वहाँ से चली जाती है। एक्चुअली सिन हमेशा हमेशा के लिए घर छोड़कर जा रही होती है ताकि वो तोय को तोय को फ्यूचर में परेशान ना कर सके और तोय और मुचेंग अपनी अच्छी लाइफ जी सके। इधर तोय की माँ को जब पता चलता है कि सिन घर छोड़कर भाग गई है तो वो तोय को कहती है कि सिन को ढूंढ कर लाने के लिए, पर तोय इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता और अपनी माँ को कहता है वो इधर उधर ही गई होगी, दो तीन दिन में वो वापस आ जाएगी, तुम टेंशन ना लो माँ। तो तोय की माँ तोय को खूब मारती है और कहती है ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, तुम्हारी वजह से सिन घर छोड़कर चली गई। दूसरी तरफ सावले भी घर से भाग जाता है। तो मुचेंग सावले को हर जगह ढूंढती है पर वो उसे कहीं भी नहीं मिलता। दूसरी तरफ सावले टैक्सी ड्राइवर को ग्वांगसी के पते पर जाने को कहता है, पर वो टैक्सी ड्राइवर सावले से पूछता है कि तुम्हारे पेरेंट्स कहाँ हैं। तो सावले कहता है मैं अपने पापा से मिलने जा रहा हूँ, प्लीज़ अंकल मुझे वहाँ पर लेकर चलिए। तो उस टैक्सी ड्राइवर को गलतफहमी हो जाती है कि इस बच्चे के माँ पापा अलग हो गए हैं, जिस वजह से ये बच्चा अपने पापा के पास जा रहा है ताकि उन्हें एक कर सके, पर उनका गलत अंदाजा भी सही ही होता है। तो वो टैक्सी ड्राइवर सावले को कहते हैं, ठीक है मैं तुम्हें तुम्हारे पापा के पास लेकर चलता हूँ, और वो टैक्सी ड्राइवर सावले को लेकर वहाँ से चला जाता है। इधर मुचेंग हर जगह सावले को ढूंढती है पर उसे कहीं भी सावले नहीं मिलता, तो बेचारी परेशान हो जाती है कि तभी वहाँ पर तियान आती है और मुचेंग को बताती है कि सावले गुआंगसी अंकल से मिलने के लिए गुआंगसी अंकल के घर गया है। तो मुचेंग ये सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और तोए के साथ गुआंगसी के घर जाने लगती है। इधर वो टैक्सी ड्राइवर साओले को गुआंगसी के ऑफिस में छोड़ देता है और वो टैक्सी ड्राइवर साओले को गुआंगसी के पास ले जाने ही वाला होता है कि तभी उसे उसकी वाइफ का कॉल आता है और उसकी वाइफ अर्जेंटली उसे घर बुलाती है। तो बेचारे को उस बच्चे को छोड़कर अपने घर वापस जाना पड़ता है और साओले अकेले ही गुआंगसी के ऑफिस जाता है पर उसे कहीं भी गुआंगसी नहीं मिलता। तो बेचारा सैड होकर बाहर आ जाता है कि तभी वहां पर गुआंगसी की मां आ जाती है और साओले गुआंगसी की मां से टकरा जाता है, जिस चक्कर में गुआंगसी की मां के हाथ में जितने भी फाइल्स होते हैं वो सारे नीचे गिर जाते हैं। तो साओले सारे फाइल्स को उठाने में उनकी हेल्प करता है। तो गुआंगसी की माँ इतनी हड़बड़ी में होती है कि वहाँ पर वो एक फाइल भूल कर चली जाती है, पर साओले वो फाइल देख लेता है और गुआंगसी की माँ के पीछे पीछे जाता है। इधर गुआंगसी इमली के साथ वेडिंग हॉल देखने जाता है, पर गुआंगसी का ध्यान बिल्कुल भी वेडिंग हॉल पर नहीं होता और इमली को यही बात बहुत ही बुरी लगती है। तो वो गुआंगसी से पूछती है कि तुम इतना डिस्टर्ब क्यों हो? तो गुआंगसी कहता है मैं थोड़ा थक गया हूँ ना, इसी वजह से मैं थोड़ा डिस्टर्ब लग रहा हूँ। कि तभी गुआंगसी को मुचेंग का कॉल आता है। तो गुआंगसी साइड में जाकर मुचेंग से बात करता है। तो मुचेंग गुआंगसी को बताती है कि साओले उससे मिलने के लिए उसके ऑफिस गया है और साओले ने अपना इंजेक्शन भी नहीं लिया है और अगर साओले ने डायबिटीज का इंजेक्शन नहीं लिया तो उसकी तबीयत खराब हो जाएगी। तो गुआंगसी कहता है तुम टेंशन मत लो, मैं अभी जाता हूँ साओले को ढूंढने के लिए। दूसरी तरफ साओले गुआंगसी की माँ के पीछे पीछे एक स्टोर के पास चला जाता है और उनके बाहर निकलने तक का वेट करता है, लेकिन साओले की तबीयत खराब हो रही होती है। तो गुआंगसी की माँ की नज़र साओले पर पड़ती है और साओले को कहती है तुम मेरा पीछा क्यों कर रहे हो? तो साओले उन्हें वो फाइल देता है। तो गुआंगसी की माँ ये देखकर बहुत खुश होती है कि वो बच्चा उसे फाइल देने के लिए यहाँ तक आ गया। आगे गुआंगसी की माँ साओले को वहीं पर छोड़ने जाती है जहाँ से साओले आया था। तो गुआंगसी की माँ आगे आगे चलती है और साओले पीछे पीछे। तो गुआंगसी की माँ साओले को जल्दी जल्दी चलने को कहती है। तो साओले जाकर अपनी दादी का हाथ पकड़ लेता है और उनके साथ चलने लगता है। तो गुआंगसी की माँ को भी उस बच्चे से थोड़ी हमदर्दी होने लगती है कि तभी गुआंगसी की माँ को किसी का कॉल आ जाता है और वो बात करने में बिजी हो जाती हैं और इसी चक्कर में साओले की तबीयत खराब हो जाती है और वो सीढ़ियों से नीचे गिर जाता है और उसे काफ़ी चोट भी आती है। तो गुआंगसी की माँ उसे हॉस्पिटल लेकर जाती है। तो इमली साओले को देख लेती है और उसका ट्रीटमेंट करती है। इधर मुचेंग, गुआंगसी और तोय मिलकर साओले को ढूंढते हैं हर जगह, पर उन्हें कहीं भी साओले नहीं मिलता। कि तभी इमली गुआंगसी को कॉल करके बताती है कि साओले का एक्सीडेंट हो गया है। तो वो लोग सीधा हॉस्पिटल जाते हैं। तो मुचेंग अपने बेटे की ऐसी हालत देखकर खूब रोने लगती है कि तभी हॉस्पिटल में गुआंगसी की माँ भी होती है और गुआंगसी की माँ मुचेंग को
देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। तो तो एक गुआंगसी की माँ के सामने ऐसी एक्टिंग करता है कि मुचेंग और वो एक साथ हैं और वो दोनों रिश्ते में हैं। आगे इमली उन लोगों को बताती है कि सावले का बहुत ही ब्लड लॉस हो गया है, इसलिए हमें खून की ज़रूरत है। तो मुचेंग कहती है मेरा खून ले लो। तो इमली कहती है हम तुम्हारा खून नहीं ले सकते क्योंकि तुम्हारे खून से ही उसे डायबिटीज़ हुआ है, हमें किसी और का ब्लड लेना होगा। तो गुआंगसी कहता है तुम मेरा ब्लड ले लो, मेरा और सावले का ब्लड सेम है। तो इमली जैसे ही ये बात सुनती है तो उसके दिमाग में खटकने लगता है कि कहीं सावले गुआंगसी का ही बेटा तो नहीं है। लेकिन मुचेंग गुआंगसी को ब्लड देने से मना कर देती है और इमली को कहती है तो इस सावले को खून दे देगा, तुम इसका खून ले लो। तो गुआंगसी मुचेंग से लड़ने लगता है और कहता है मेरा और सावले का खून मिल रहा है तो फिर तुम तोय का खून क्यों देना चाहती हो। तो मुचेंग इमली की तरफ देखती है और उसे इशारों में ही कहती है कि वो गुआंगसी का खून ना ले। तो इमली ये बहाना बना देती है और गुआंगसी को कहती है तुम्हारी अभी अभी सर्जरी हुई है इसलिए तुम सावले को खून नहीं दे सकते, तोय को ही देना होगा। और तोय सावले को खून देने के लिए चला जाता है। उसके बाद सावले का ट्रीटमेंट होता है। इधर मुचेंग अपने बेटे के लिए बहुत परेशान होती है तो गुआंगसी उसे सहारा देता है, पर गुआंगसी की माँ को ये सब देखकर बिल्कुल पसंद नहीं आता और वो जल के भून जाती हैं। आगे सावले की सर्जरी सक्सेसफुल होती है तो मुचेंग ये सुनकर खुश हो जाती है और राहत महसूस करती है। उसके बाद सावले को वार्ड में शिफ्ट कर दिया जाता है। तो तोय और गुआंगसी एक दूसरे पर ही इल्जाम लगाने लगता है कि सावले की ऐसी हालत उनकी वजह से हुई है और तोय गुआंगसी को सावले से दूरी बनाकर रखने को भी कहता है। तो बेचारा गुआंगसी सैड होकर वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ इमली को पता चल जाता है कि सावले गुआंगसी का बेटा है। तो इमली मुचेंग के पास जाती है और कहती है मुझे पता चल गया है कि साओले गुआंगसी का बेटा है, अगर तुम्हें गुआंगसी से प्यार नहीं था तो फिर तुमने उसके बच्चे को जन्म क्यों दिया। तो मुचेंग कहती है मेरे बच्चे का गुआंगसी से कोई लेना देना नहीं है, मैं बस इतना चाहती थी कि मेरा भी कोई अपना हो जिसे मैं अपना कहूँ, इसलिए मैंने सावले को जन्म दिया। लेकिन तुम इस बात की टेंशन मत लो, मैं और सावले कभी भी तुम्हारी लाइफ में इंटरफेयर नहीं करेंगे, तुम अपनी लाइफ गुआंगसी के साथ आराम से बिता सकती हो। तो इमली कहती है मैं ये सब जानकर गुआंगसी के साथ अपनी लाइफ स्टार्ट कैसे कर पाऊंगी, मैं उसे सब कुछ सच सच बता दूंगी क्योंकि मैं उससे इतना बड़ा सीक्रेट छुपाकर उससे शादी नहीं कर सकती। तो मुचेंग कहती है क्या तुम सच में ये करना चाहती हो, तो जाकर गुआंगसी को बता दो, क्या तुम ये बर्दाश्त कर पाओगी कि तुम्हारे बच्चों से ज्यादा गुआंगसी अपने बच्चे को मानेगा? क्या पता गुआंगसी सावले को अच्छी लाइफ देने के लिए अपना दूसरा बच्चा ना करे, तब तुम क्या करोगी? क्या तुम सावले में अपना बच्चा ढूंढ पाओगी? तुम ये सब भूल क्यों नहीं जाती? मैं नहीं चाहती कि सावले सौतेले वाली लाइफ जिए और उसके साथ सौतेला व्यवहार हो। और तुम क्या चाहती हो कि गुआंगसी को सारी सच्चाई पता चल जाए और उसे वही दर्द हो जो उसने छह साल पहले महसूस किया था? क्या वो ये सब बर्दाश्त कर पाएगा? इसलिए मैं तुमसे कह रही हूँ हमें अपने हाल पर छोड़ दो और तुम गुआंगसी के साथ एक अच्छी लाइफ जियो। तो इमली कहती है मैं गुआंगसी से झूठ नहीं बोल सकती। तो मुचेंग कहती है तुम्हें झूठ बोलने को किसने कहा है, तुमने कोई झूठ नहीं बोला है, जो झूठ बोला है मैंने बोला है, इसलिए गिल्टी फील करना बंद करो और गुआंगसी के साथ एक अच्छी लाइफ जियो।
तो बेचारी इमली भी मू चैंग की बातों में आ जाती है और वो डिसाइड करती है कि वो गुआंगसी को कुछ भी नहीं बताएगी। आगे गुआंगसी और इमली घर पहुंचते हैं तो गुआंगसी की माँ उन लोगों को बताती है कि परसों उन लोगों की शादी है। तो इमली ये सुनकर शॉक्ड हो जाती है और कहती है, इतनी जल्दी आंटी, अभी तो हमने कुछ भी प्रिपेयर नहीं किया है। तो गुआंगसी की माँ ये बहाना बना देती है कि उसके कुछ रिलेटिव्स अभी यहाँ पर हैं और कुछ दिन बाद वो लोग चले जाएंगे और वो चाहती हैं कि उनके बच्चों की शादी उनके रिश्तेदारों के सामने हो। तो वो लोग पहले तो ना नुकुर करते हैं लेकिन बाद में मान जाते हैं।